Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से आपको प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। आज मैं फिर हाजिर हूँ एक नई डिश के साथ। आज हम बनाएंगे वेज कटलेट्स। ये सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। आइए देखते हैं इन इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। ये मैंने तीन पोटैटोज़ लिए हैं जिन्हें उबाल कर अच्छी तरह से छील लिया है। और ये कुछ वेजीज लिए हैं, ये कैरेट, कैप्सिकम, प्याज, हरी मिर्च, जिंजर गार्लिक पेस्ट और धनिया। ये मैंने ब्रेड के स्लाइस लिए हैं, पांच स्लाइस लिए हैं मैंने और इसका कॉर्नर्स काट लिए हैं। ये मैंने एक नींबू का टुकड़ा लिया है। ये आमचूर पाउडर, नमक, लाल मिर्च पाउडर, साबुत जीरा, गरम मसाला और काली मिर्च। और ये मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है, दो बड़े चम्मच। अब हम एक बाउल लेंगे, उसमें इन पोटैटोज़ को अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। इन्हें मैं अच्छी तरह से पहले तोड़ लेती हूँ, फिर इन्हें मैश करूँगी। ये देखिए, मैंने इसको मैश कर लिया है। अब मैं ब्रेड के स्लाइसेस को भी छोटा-छोटा तोड़कर इसमें डालूंगी। दोस्तों, ब्रेड इसमें बाइंडिंग का काम करता है, ब्रेड भी और कॉर्नफ्लावर भी। ये मैंने सब ब्रेड इसमें डाल दिए हैं। अब मैं इसमें सारी सब्जियां भी डाल दूंगी। ये मैंने कैरेट चॉपर में चॉप की है, हरी शिमला मिर्च, प्याज। आपको और भी कोई अगर सब्जी पसंद है जो आप इसमें डालना चाहते हो, आप वो भी डाल सकते हो। जिंजर गार्लिक पेस्ट और धनिया पत्ता। ये मैंने काली मिर्च डाल दी है इसमें, गरम मसाला, साबुत जीरा, लाल मिर्च पाउडर, नमक और आमचूर पाउडर।
ये हम सुबह के नाश्ते में भी खा सकते हैं और शाम के नाश्ते में भी खा सकते हैं। ये मैं इसमें नींबू का छोटा टुकड़ा भी स्क्वीज़ कर दूँगी। इससे इसका फ्लेवर और भी बढ़ जाता है, टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। अब मैं इसमें कॉर्नफ्लावर डाल दूँगी। दो बड़े चम्मच लिए हैं मैंने। अब मैं इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी। इसे मैं अच्छी तरह से हाथ से ही मिक्स करूँगी। हाथ हमें अच्छी तरह से पहले धो लेने चाहिए। ये देखिए मैंने अब इसे मिक्स कर दिया है। अब मैं थोड़ा सा ऑयल लगाऊँगी हाथों पर और इसके कटलेट्स तैयार करूँगी। आप किसी भी शेप में इसे बना सकते हैं। मैं इसे ओवल शेप में बना रही हूँ। ये देखिए, अब मैं इसी तरह से सारे बनाकर रख लूँगी कटलेट्स। ये देखिए, दूसरा भी अच्छी तरह से बन गया है। अब मैं सभी इसी तरह से बना लूँगी। ये देखिए, सारे कटलेट्स तैयार हो चुके हैं। ये लास्ट में मैंने इसको राउंड शेप दे दिया है और ऑयल मैंने इसमें गरम कर लिया है कढ़ाई में। अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। अब एक एक करके मैं कढ़ाई में डालती जाऊंगी गर्म ऑयल में। इसे पहले अच्छी तरह से ऑयल को हमने हाई फ्लेम पर ऑयल को गर्म करना है, फिर उसे मीडियम पर कर देंगे। ये देखिए, हल्के हल्के ब्राउन होने शुरू हो गए हैं। अब मैं फ्लेम थोड़ा स्लो कर दूँगी और उसे अच्छी तरह से पकने दूँगी। फ्लेम हमें स्लो ही रखनी है, क्योंकि इसमें हमने कॉर्नफ्लावर भी डाला है, उसे भी अच्छी तरह से पकाना है। और वेजीज भी इसमें अच्छी तरह से पक जाएंगी। ये देखिए, अब हमारे कटलेट्स अच्छी तरह से तैयार हो चुके हैं। अब मैं इसे टिश्यू पेपर पर निकाल लूँगी। ये देखिए, ये भी बन गए हैं। अब इन्हें भी हम निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, ये बहुत जल्दी बन जाने वाली डिश है, आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अब इसी तरह से मैं बाकी बचे कटलेट्स भी फ्राई कर लूँगी। मैंने सभी कटलेट्स डाल दिए हैं। देखिए, ये भी हल्के हल्के ब्राउन होने शुरू हो गए हैं।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। देखिए, ये भी तैयार हो गए हैं। सभी कटलेट्स तैयार हो चुके हैं। अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। ये देखिए, ये लीजिए दोस्तों, आपके लिए तैयार है VEG CUTLETS. इसे हरी चटनी और इमली की चटनी से दोनों के साथ खा सकते हैं। फिर मिलते हैं अगली एक नई डिश के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।